नमस्कार दोस्तों, आपका पीएसए बढ़ा हुआ है और उसकी वजह से आपने प्रोस्टेट बायोप्सी कराई है और उसमें कैंसर निकला है। आप बहुत घबराए हुए हैं। आप सोच रहे हैं मेरे को प्रोस्टेट कैंसर कैसे हो सकता है, मेरे को तो कोई सिम्टम ही नहीं है। तो देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अर्ली प्रोस्टेट कैंसर में जब कैंसर प्रोस्टेट के अंदर ही लोकलाइज्ड होए उस टाइम कोई सिम्टम्स नहीं होते, इसीलिए ये कैंसर अर्ली स्टेजेस में मिस हो जाता है। जब तक सिम्टम्स आते हैं, जैसे कि यूरिन में ब्लड आना या बैक एक होना या कमर में दर्द होना या हड्डियों में दर्द होना या यूरिन ब्लॉकेज, तो उस टाइम तक कैंसर एडवांस हो चुका होता है और वो ऐसी स्टेज पे होता है कि जिसमें उसको क्योर नहीं करा जा सकता। तो अगर आपका अर्ली स्टेज पे कैंसर डायग्नोस हुआ है, आपको कोई सिम्टम्स नहीं है, तो आप अपने आप को लकी समझिए और इस चीज़ को हल्के से मत लीजिए। आप इसका ट्रीटमेंट डेफिनेटली कराइए ताकि आप क्योर हो सकें और अपनी नॉर्मल लाइफ जी सकें। तो जब प्रोस्टेट कैंसर की ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं तो अक्सर पेशेंट्स में से पूछते हैं, हम लोग सर्जरी कराएं कि radiation कराएं, इनमें से कौन सा ट्रीटमेंट बेस्ट है। मैं doctor Ashish Sabharwal, urologist, andrologist, robotic surgeon, New Delhi, India से आज आपको prostate cancer treatment options, surgery और radiation के बारे में फ़ायदे और नुकसान डिस्कस करूंगा। सबसे पहला ऑप्शन है वॉचफुल वेटिंग या एक्टिव सर्वेलेंस। इस ऑप्शन में हम लोग बेसिकली पेशेंट के ट्रीटमेंट के लिए कुछ नहीं करते। पेशेंट को रेगुलरली फॉलोअप करते हैं, हर तीन महीने पीएसए करते हैं, अगर ज़रूरत हो तो छः महीने या साल में बायोप्सी करते हैं फिर से, या एमआरआई करते हैं। सिर्फ क्लोज फॉलोअप में रखते हैं और कोई ट्रीटमेंट नहीं करते। ज़्यादातर पेशेंट्स जिनको ये ट्रीटमेंट करते हैं वो एडवांस एज के होते हैं, जिनको मल्टीपल मेडिकल प्रॉब्लम्स होती हैं, तो वो आ, कोई ट्रीटमेंट टॉलरेट ही नहीं करेंगे, इसलिए हम कोई ट्रीटमेंट नहीं करते, उनको क्लोजली वॉच करते हैं कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही कैंसर की वजह से। लेकिन काफ़ी सारे अर्ली प्रोस्टेट कैंसर के जो पेशेंट्स होते हैं वो फिट होते हैं और उनका डेफिनेटली ट्रीटमेंट करना चाहिए। और उनके ट्रीटमेंट के लिए दो ऑप्शंस होती हैं। एक ऑप्शन तो है सर्जरी और दूसरा ऑप्शन है radiation. सर्जरी में रोबोटिक सर्जरी और radiation के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि proton therapy, cyber knife, external beam radiotherapy, brachytherapy, seeds, cryotherapy, HIFU. ये सारे जो ट्रीटमेंट ऑप्शन हैं ये सारे radiation की कैटेगरी में आते हैं। तो इनकी फ़ायदे और नुकसान समझने के लिए पहले हमारे को समझना चाहिए कि इन दोनों चीज़ों में सर्जरी में या radiation में करते क्या हैं। तो देखिए, ये यूरिनरी ब्लैडर होता है, ये यूरिन का रास्ता होता है। मेल्स में पीनस यहाँ पे होती है, यहाँ पे टेस्टिस होती है, ये सारा पार्ट बाहर होता है, अंदर होता है। प्रोस्टेट यहाँ पर होता है, बिल्कुल ब्लैडर के नीचे, और इसी में कैंसर बन जाता है। और ये पेल्विक साइड वॉल्स हैं, पेल्विक साइड वॉल्स में यहाँ पे लिम्फ नोड्स होते हैं।
और प्रोस्टेट के पीछे यहाँ पे सेमिनल वेसिकल्स होते हैं जहाँ से सीमन निकलता है। सो ये प्रोस्टेट हो गया, ये सेमिनल वेसिकल्स हो गए, ये लिम्फ नोड्स हो गए। सर्जरी में क्या करते हैं कि हम लोग पूरा का पूरा प्रोस्टेट, सेमिनल वेसिकल्स और ये वाले लिम्फ नोड्स, ये सब कुछ निकालते हैं। और उसके बाद जब प्रोस्टेट निकल जाता है तो फिर ये जो ब्लैडर है और यूरिन पैसेज है, इन दोनों को पास लेके आके इसको सूचर कर देते हैं। ये सर्जरी में होता है। और रेडियोथेरेपी में क्या होता है कि हम प्रोस्टेट को नहीं निकालते, प्रोस्टेट बॉडी के अंदर ही रहता है, लेकिन हम radiation की रेज से प्रोस्टेट को, सेमिनल वेसिकल्स को, लिम्फ नोड्स को, सब जगह radiation देते हैं और कैंसर के सेल्स को किल करते हैं। तो आप ये इस बात को समझिए, अगर हम ये पूरे प्रोस्टेट को निकालेंगे, प्रोस्टेट ऐसे हार्ट शेप्ड होता है और ये सेमिनल वेसिकल होते हैं और साथ में ये लिम्फ नोड्स हो गए। तो जब हम इसको निकालते हैं तो हमारे को कैंसर की एग्जैक्ट स्टेज पता चल जाती है कि ये कैंसर छोटा सा प्रोस्टेट के अंदर ही था, कि ये प्रोस्टेट से बाहर थोड़ा बहुत जा रहा है, कि सेमिनल वेसिकल्स में जा रहा है, कि इन लिम्फ नोड्स में जा रहा है। तो हमारे को इस कैंसर की एग्जैक्ट स्टेजिंग पता चल जाएगी कि ये कौन से स्टेज का है, ये लोकलाइज कैंसर है कि एडवांस स्टेज का कैंसर है, इसका ग्लीसन स्कोर क्या है, ये ग्लीसन सिक्स है कि सेवन है कि एट है, क्या है ये। तो ये सारी चीज़ें जब हम सर्जरी करते हैं और प्रोस्टेट को टेस्टिंग के लिए भेजते हैं, इसमें पता चल जाता है। Radiation में जब हम कैंसर सेल्स को किल कर रहे हैं तो हमारे को एग्जैक्ट स्टेज नहीं पता चलती क्योंकि प्रोस्टेट बॉडी के अंदर ही होता है। हमने कुछ टेस्टिंग नहीं करी कि ये कैंसर सिर्फ प्रोस्टेट में था कि बाहर भी निकला हुआ था। तो अगर आपको एग्जैक्ट स्टेजिंग पता करनी है तो सर्जरी radiation से बेटर ऑप्शन है। दूसरी चीज़, अगर कैंसर पूरा बॉडी से निकल गया हो तो पेशेंट्स का पीएसए सर्जरी के बाद ज़ीरो होता है, ज़ीरो या अंडर डिटेक्टेबल। तो जब आप अपना टेस्टिंग कराते हैं सर्जरी के बाद और पीएसए आपका ज़ीरो आता है तो आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए काफ़ी मन की शांति की बात है, काफ़ी खुशी की बात होती है कि आपका कैंसर निकल गया और अब आप कैंसर फ्री हैं। Radiation के साथ ऐसा नहीं होता। Radiation के इमीडिएटली बाद दो साल तक पीएसए फ्लक्चुएट करते रहता है, कभी ज़्यादा हो जाएगा, कभी कम हो जाएगा। तो हमेशा वो एंग्जाइटी बनी रहती है कि आपका कैंसर निकला है कि नहीं निकला, आप कैंसर फ्री है कि नहीं है, कहीं बॉडी में कैंसर है तो नहीं है। तो ये एंग्जाइटी सर्जरी के बाद नहीं होती जो radiation के बाद हो सकती है। इसके अलावा जब एंग्जाइटी होती है तो आपकी बॉडी में तो प्रोस्टेट है, उसकी टेस्टिंग करनी ज़रूरी है, तो पेशेंट्स को radiation के बाद बार बार प्रोस्टेट बायोप्सी करनी पड़ती है। और आप जानते ही हैं कि प्रोस्टेट बायोप्सी कोई इतना कंफर्टेबल प्रोसीजर नहीं है, तो बार बार वो प्रोसीजर कराने का कोई फ़ायदा नहीं है। बट अगर आपकी सर्जरी हुई होगी तो उसके बाद तो प्रोस्टेट निकल चुका है, तो उसके बाद आपको प्रोस्टेट बायोप्सी बार बार कराने की ज़रूरत नहीं होती। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपको ये समझनी चाहिए कि प्रोस्टेट कैंसर एक कैंसर है और कैंसर की ये एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कि आप कुछ भी ट्रीटमेंट कर लो, काफ़ी टाइम्स वो वापस आ जाता है। अगर आपने सर्जरी कराई है और सर्जरी के बाद आपको लग रहा है कि कैंसर वापस आ रहा है, तो लो डोज रेडियोथेरेपी आप कैंसर के सर्जरी के बाद इजीली करा सकते हो।
लेकिन अगर आपने radiation कराई है और आपको लग रहा है कि कैंसर वापस आ रहा है तो उसके बाद सर्जरी करना बहुत मुश्किल है। Radiation के बाद सर्जरी करना इसलिए मुश्किल होता है क्योंकि Radiation की वजह से जो प्रोस्टेट टिश्यू है वो रेक्टम से और बाकी सराउंडिंग टिश्यू से बिल्कुल सीमेंट की तरह टाइटली फिक्स हो जाता है, तो प्रोस्टेट को बॉडी से निकालने में बहुत मुश्किल होती है। तो मैं फिर से बताना चाहूँगा कि सर्जरी के बाद Radiation करना पॉसिबल है, लेकिन Radiation के बाद सर्जरी करना काफ़ी मुश्किल है। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ सोचने वाली है कि जब आपका प्रोस्टेट निकल ही चुका है तो ओल्ड एज में जो पेशेंट्स को प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के सिम्टम्स होते हैं, यूरिन में ब्लड आना, यूरिन ब्लॉकेज, यूरिन इन्फेक्शंस, वो सारे सिम्टम्स सर्जरी के बाद कभी नहीं होते। लेकिन अगर Radiation आपने कराई है तो थोड़े टाइम के बाद जब आपकी एज बढ़ती है तो आपका प्रोस्टेट बढ़ जाता है, प्रोस्टेट साइज़ बढ़ जाता है और प्रोस्टेट साइज़ के बढ़ने से, प्रोस्टेट एनलार्जमेंट की वजह से आपको काफ़ी सारे सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि आपको यूरिन में ब्लॉकेज हो सकती है, यूरिन में ब्लड आ सकता है, लैट्रिन में ब्लड आ सकता है। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट जो हैं, ये सब प्रॉब्लम जो हैं, ये सब Radiation के बाद हो सकते हैं, लेकिन सर्जरी के बाद नहीं। एक और चीज़ जो रिसर्च में देखी गई है कि अगर आप Radiation कराते हैं, Radiation के बाद 20 साल के बाद 3 से 5 परसेंट पेशेंट्स में सेकेंडरी कैंसर्स हो जाते हैं, ब्लैडर कैंसर या रेक्टल कैंसर। मतलब कि आपने Radiation कराई और 20 साल के बाद आपको प्रोस्टेट कैंसर तो ठीक हो गया, लेकिन ब्लैडर में कैंसर बन गया या रेक्टम में कैंसर बन गया। ये चीज़ 3 से 5 परसेंट पेशेंट्स में 20 साल के बाद देखी गई है। तो आप एक कैंसर के लिए Radiation कराएं और थोड़े दिन के बाद दूसरा कैंसर बन जाए, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो दोस्तों, अगर आपको प्रोस्टेट कैंसर डायग्नोस हुआ है तो आपको अपना पीएसए एग्जैक्टली समझना चाहिए, आपका पीएसए कितना है, आपके ग्लीसन स्कोर क्या है प्रोस्टेट कैंसर का, आपको एग्जैक्ट स्टेजिंग करनी चाहिए, पेट स्कैन करना चाहिए, एमआरआई करना चाहिए, बोन स्कैन करना चाहिए और सारे ट्रीटमेंट ऑप्शंस अपने डॉक्टर से डिस्कस करने चाहिए। अर्ली प्रोस्टेट कैंसर की जो बेस्ट ट्रीटमेंट है, जो मेन सर्जरी हम लोग करते हैं, वो है रोबोटिक रेडिकल प्रोस्टेक्टमी, जो da Vinci robot के ऊपर करते हैं। इसकी स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ मियामी यूएसए से 2008 से 2011 तक ली थी। तीन साल में यूएस में था जब मैं ये ट्रेनिंग कर रहा था। उसके बाद वापस आके मैंने अपोलो हॉस्पिटल न्यू दिल्ली में रोबोटिक सर्जरी स्टार्ट करी और हम लोग प्रोस्टेट कैंसर की रोबोटिक सर्जरी रेगुलरली कर रहे हैं। टोटल करियर में मैं ऑलमोस्ट 2000 से भी ज़्यादा रोबोटिक सर्जरीज प्रोस्टेट कैंसर के लिए कर चुका हूँ। हमारे पेशेंट्स के एक्सीलेंट रिजल्ट्स आते हैं, उनका सर्जरी में ब्लड लॉस कम होता है, रिकवरी जल्दी होती है, उनकी यूरिनरी कंट्रोल और सेक्सुअल फंक्शन भी जल्दी रिकवर करते हैं क्योंकि हम लोग nerve sparing robotic surgery करते हैं। सर्जरी में एक से डेढ़ घंटा लगता है, कोई मेजर कट नहीं होता। आठ मिलीमीटर के पांच छोटे छोटे होल्स के थ्रू रोबोटिक इंस्ट्रूमेंट्स अंदर जाते हैं और उसको थ्री डी विजन और मैग्निफिकेशन से हम लोग अच्छी नर्व स्पेयरिंग सर्जरी करते हैं, जिससे अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। और इस da Vinci रोबोटिक सर्जरी से हम लोग काफ़ी सारे पेशेंट्स के कैंसर फ्री भी कर चुके हैं और उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ भी अच्छी चल रही है। अगर आपको भी कोई पीएसए की प्रॉब्लम है या मेंस हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे कि यूरिन प्रॉब्लम या सेक्सुअल प्रॉब्लम, या आपका प्रोस्टेट कैंसर डायग्नोस हुआ है और आप मुझे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं, तो मेरा ईमेल एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.